हेलो गाइज, मैं हूं अमित और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि आप अगर वीडियो बनाते हो तो आपके बैकग्राउंड में बहुत सारा नॉइज़ आते रहता है अगल बगल की, जो आप कैसे रिमूव कर सकते हो वो भी एक क्लिक में। तो आज की इस वीडियो में आपको परफेक्ट बताने वाला हूं, जो कि फिल्मोरा के सॉफ्टवेयर में सिर्फ एक सेटिंग ऑन करने से आपके बैकग्राउंड की जितनी भी नॉइज़ है वो गायब हो जाएगी। तो चलिए आपको सिखाते हैं कैसे कर सकते हो, जो कि बिल्कुल ईजी है। तो ध्यान से देखते रहिएगा इस वीडियो को, और शाम में भी आज एक और वीडियो आएगी तो उसे भी देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, आपको बताने के लिए मैं आ चुका हूँ लैपटॉप की स्क्रीन पे और वीडियो को ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले अगर आपके पास Wondershare Filmora 12 नहीं है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप इंस्टॉल कर लीजिएगा अपने लैपटॉप या पर्सनल कंप्यूटर में। और उसके बाद क्या करना होगा, सो Wondershare Filmora 12 को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे ये लोड ले रहा है, थोड़ा सा हो जाए ओपन, फिर मैं आपको एक एक करके बताता हूँ। यहाँ पे आपको एस्पेक्ट रेशियो जो दिखा रहा है आप सिलेक्ट कर लेना जो भी वीडियो होगा उसके लिए। तो यहाँ पे sixteen is to nine select कर लेते हैं और यहाँ पे प्लस आइकन है, इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, इस प्रकार से इंटरफेस दिखता है। तो मीडिया का ऑप्शन सबसे पहले आता है। मैं एक मीडिया सेलेक्ट करके आपको उसके बैकग्राउंड के नॉइज़ को हटाकर बताऊंगा। तो यहाँ पे क्या करना है, ये जो फाइल का ऑप्शन है इस पर टैप करेंगे, ये मेरा गैलरी खोल देगा, मतलब जो भी है फाइल में। तो यहाँ पे आपको वीडियोज़ वाले में जाना है। मेरा जो वीडियोज़ है सो मैंने शूट किया था, इसको यहाँ से इस पर ड्रैग करके ले आते हैं और यहाँ से इस बटन से कट कर देते हैं, इसको इसको भी कट करते हैं। इसे क्या करते हैं, इधर ले आते हैं पूरा। और उसके बाद अब आपको थोड़ा सा मैं इसका आवाज़ प्ले करके दिखा देता हूँ, फिर आप समझ जाओगे।
हेलो गाइज, अभी जो आवाज़ सुन रहे हो सो मैं बाहर शूट कर रहा हूँ, तो अभी नॉइज़ दिख रही होगी और इसे मैं रिमूव करके बताऊँगा।
सो अभी आपने आवाज़ सुना, इसमें आपको नॉइज़ आ रही होगी, लेकिन इसका नॉइज़ जो है हम हटाएंगे। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आपको इस लेयर पे डबल टैप करना है, मतलब डबल क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे और भी ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पे आ, बेसिक का आ रहा है, लेकिन हमें ऑडियो का सिर्फ अभी करना है। तो यहाँ पे आपको ऑडियो का ऑप्शन दिख जा रहा है अलग से टाइप, तो इस पर टैप करना है। टैप करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो वीडियोज़ का जो यहाँ पे ये जो ग्राफ दिखा रहा है कहाँ कहाँ साउंड कितना है, तो आप इसे जूम करके भी देख सकते हो। ऐसे इधर जैसे जैसे प्ले होगा वैसे वैसे वो दिखाएगा ही, तो इसको हम जैसा वैसा छोड़ दें उससे कोई मतलब नहीं है। अब आपको यहाँ पे ऑटो नॉर्मलाइजेशन दिख रहा है, इसको ऑन करते हैं तो अपने आप ही आ, जो होगा सो अपने आप ही साउंड बढ़ा देगा, कम ज़्यादा करना होगा वो अपने हिसाब से कर लेगा। इसको ऑन करो तो भी सही, नहीं करो तो भी सही, आप देख लेना करके, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर वॉल्यूम बढ़ा सकते हो आप अपने अनुसार देख लेना। साउंड बैलेंस किधर करना है, लेफ्ट राइट में, तो यहाँ से आप इसे इधर उधर करोगे तो ये इधर उधर होता है, तो आप कर सकते हो। तो अभी जैसा वैसा छोड़ने के लिए यहाँ पे रिसेट कर देते हैं। अब नीचे चलते हैं, यहाँ पे फेड इन फेड आउट, मतलब शुरू का आवाज़ फेड करना है, धीरे धीरे बढ़ाना है तो कर सकते हो, आउट करना है तो यहाँ भी इसको बढ़ा सकते हो, कितने सेकेंड तक रखना है सो सब है। यहाँ पे पिच है, पिच से होगा आवाज़ पतला हो जाएगा और भारी हो जाएगा। सो करने के लिए आप कर सकते हो। ऑडियो डकिंग यहाँ पे रुक रुक के शायद होगा, चलेगा।
यहाँ पे इक्वलाइज़र आ रहा है, डिफ़ॉल्ट आ रहा है, बहुत सारा इसमें आपको मिल रहा है, जो भी आपको यूज करना सो कर सकते हो। अभी मैं सिर्फ आपको नॉइज़ कैंसलेशन करके बताऊंगा। यहाँ पे आपको नया वाला में ऑप्शन मिलता है, अगर 12 इंस्टॉल करते तो ऑप्शन मिलेगा ए आई स्पीच इन्हांसमेंट और दूसरा वाइंड रिमूवल। वाइंड रिमूवल अगर ऑन करते हो तो जितने भी आपने हवा के साथ में आ, मतलब शूट किया होगा, मतलब हवा चल रही हो उसमें शूट किए होगे, तो यहाँ से वाइंड को रिमूव कर देगा। और अगर हम इसको ए आई स्पीच इन्हांसमेंट को ऑन कर देते हैं तो आप आवाज़ में फ़र्क पता करना, जो पहले था और अभी था उसमें देखना।
हेलो गाइज, अभी जो आवाज़ सुन रहे हो सो मैं बाहर शूट कर रहा हूँ, तो अभी नॉइज़ दिख रही होगी और इसे मैं रिमूव करके बताऊंगा।
सो यहाँ पे आपको आवाज़ में फ़र्क पता चल गया होगा कि पहले में आपको बाहर का जो नॉइज़ होता था कुछ कुछ का आवाज़ सो आपको सुनाई दे रहा होगा, लेकिन अभी कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं दे रहा है। बस इतना करोगे और ओके कर दोगे तो आपका नॉइज़ कैंसलेशन हो जाएगा। और यही होता है लैपटॉप और मोबाइल में फ़र्क, तो ज़रूर इसे यूज़ कीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही।